इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। द्वारा निर्धारित खुराक और तरीके से भोजन के साथ या भोजन के बिना दें। ये अकेले या अन्य दवाओं के सयोजन में निर्धारित किया जा सकता है। और वही खुराक दोबारा दें। हाला कि अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो खुराक को दोबारा न दोहराएं। दवा के सेवन से मतली, उल्टी, चक्कर आना, नीद ना आना और सिर्दत जैसे कुछ मामूली और अस्थाई दुषप्रभाव हो सकते हैं। ये दुषप्रभाव आदर्श रूप से अपने आप कम हो जाने चाहिए। लेकिन अगर वे आपके बच्चे को परेशान करते हैं या परेशान करते हैं तो बिना किसी देरी के अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्ष करना सबसे अच्छा होगा। अपने बच्चे के डॉक्टर को सूचित करे कि क्या आपका बच्चा किसी चिकित सा पध्धती पर है या उसे किसी दवा, उत्पाद या भोजन से अलजी है सुनिश्चित करे की डॉक्टर को पता है कि आपके बच्चे को दिल, लीव, किड्नी की कोई समस्या है या समय से पहले पैदा हुआ है उपचार में किसी भी जटिलता से बचने के लिए आंत्र रुकावट, कुपोशन, वजन से समबंधित मुदों और थायराइट की समस्याओं के बारे में किसी भी इतिहास के बारे में डॉक्टर को बताया जाना चाहिए समपून चिकित्सा इतिहास जानने से आपके बच्चे के डॉक्टर को खुराक में बदलाव करने और आपके बच्चे के समगर उपचार की बहतर योजना बनाने में मदद मिलेगी वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद